Welcome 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 welcome. मैं dr lokesh bali बैच अर्जुना में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। बैच अर्जुना की क्लास नंबर 20 है आज। जी हां साथियों, क्लास नंबर आज हमारी होने वाली है 20वें नंबर की आज हमारी क्लास है। ये साथियों बैच अर्जुना इस समय हमारे बीच में चल रहा है। क्लास नंबर है साथियों 20। आज मैं पढ़ाने वाला हूं DI बेसिक्स। तो आप इस क्लास को फर्स्ट क्लास मानकर चलिए, क्योंकि इससे पहले मैंने एक DI की क्लास कर ली है, लेकिन उसमें 2021 के पीवाईक्यूज करवाए थे। लेकिन इस क्लास से मैं आपको बेसिक्स समझाना शुरू करूंगा कि किस प्रकार से हमको DI को समझना है। यानी DI की आज नंबर क्लास सेकंड है, यूनिट नंबर 7 चल रहा है। इससे पहले मैं यहां पर मैथ पढ़ा चुका हूं, रीजनिंग पढ़ा चुका हूं और अभी DI पढ़ा रहा हूं। यानी कि 3 यूनिट्स यहां पर कंप्लीट हो गई हैं। मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं कि एग्जाम से पहले मैं आपका पूरा Paper 1 कंप्लीट करवा दूंगा। आपको डेली रात्रि 9 बजे इसी यूट्यूब चैनल पर आ जाना है। जो है साथियों आपके दोस्त आपके भाई का चैनल, वो है dr lokesh bali का। आप आ जाइए, ये आप सबका चैनल है और हम सब मिलकर यहां पर साथियों लगातार ये अब हम साथियों सीधा जंप करते हैं हमारी क्लासेज पर। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि हमारी एग्जाम में कई सारे टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं DI के। एक टाइप का क्वेश्चन इस प्रकार से आता है, दूसरा टाइप का इसको पाई चार्ट बोलते हैं, इस प्रकार के आता है, और तीसरा साथियों इस प्रकार का आता है, और चौथा साथियों इस प्रकार का आता है। मैं चारों ही टाइप के क्वेश्चन को बड़ी डिटेल्ड के साथ समझाऊंगा ताकि आप एक-एक चीज का अच्छी तरीके से निर्धारण कर सकें। सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं पाई चार्ट से। क्या करते हैं साथियों, पाई चार्ट से शुरुआत कर लेते हैं। इसको पाई चार्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? Pie chart. कॉपी पेन निकाल लिया सबने? दिख तो साफ रहा है ना आप लोगों को? हाँ, फिल कर सकते हैं। जो लोग एमए कर रहे हैं ना वर्तमान में, वो सब लोग फिल कर सकते हैं, बिल्कुल फिल कर सकते हैं। जो अभी वर्तमान में एमए कर रहे हैं वो लोग भी फिल कर सकते हैं। चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो, चाहे आप सेकंड ईयर में हो, चाहे आप फर्स्ट सेम में हो, चाहे आप सेकंड सेम में हो, आप सब लोग साथियों यहां पर फिल कर सकते हो।
सर जी DI का पूरा नेम क्या है? और भाई लिखो भाई, DI का पूरा नाम लिखकर बताओ इनको, इनको DI का पूरा नाम साथियों लिखकर बता दीजिए। इसको बोलते हैं Data Interpretation, आंकड़ों की गणना। क्या बोलते हैं इसको? आंकड़ों की गणना बोलते हैं। चलिए, उम्मीद है आप लोगों ने कॉपी पेन साथियों यहां पर निकाल लिया हो। अब देखो क्या होता है, बेसिक से चलते हैं हम लोग, बिल्कुल बेसिक से चलते हैं। ये क्या है साथियों, कोई चीज है। यहां पर क्या है कि नीचे दी गए पाई चार्ट में किसी प्रकाशक द्वारा एक पुस्तक के प्रकाशन पर किए गए व्यय को दर्शाता है। मान लो ये किताब ना सौ रुपए में किताब है, कोई किताब छपवाना चाह रहा है, सौ रुपए उसका खर्चा है। अब उसमें से पैंतीस परसेंट यानी पैंतीस रुपए उसकी छपाई में खर्च हो गए, पंद्रह परसेंट उसके कागज में खर्च हो गए, अट्ठारह परसेंट उसने विज्ञापन पर खर्च कर दिए, बारह रुपए इसने जल्दबाजी में खर्च, जिल्दबाजी जो कवर चढ़ाते उसमें खर्च कर दिए, पंद्रह परसेंट की रॉयल्टी होगी और पांच परसेंट का एक्स्ट्रा खर्चा हो गया। ये मानकर चलो एक गोले के अंदर कोई चीज है वो सौ है, आप ये मानकर चलो। अब सौ में क्या है साथियों, अलग अलग चीज के प्रतिशत यहां पर हो चुके हैं। आइए इस प्रकार के क्वेश्चनों को समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, चलिए। हाँ लाडी आ गया, गुड इवनिंग गाइस। देखो सबसे पहले इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। यदि पुस्तक की पांच हजार प्रतियां छपाई गई हों, मान लेते हैं कि कोई किताब है जिसकी पांच हजार प्रतियां छपाई गई हों, जिसका विविध का व्यय कितना है, पंद्रह सौ रुपए है हो तो, तथा प्रकाशक कितना है पच्चीस परसेंट लाभ चाहता हो तो पुस्तक की एक प्रति का अंकित मूल्य क्या होगा। इसको आप थोड़ा सा होल्ड रख दो इस वाले क्वेश्चन को, इसके बाद करेंगे क्योंकि ये थोड़ा लंबा क्वेश्चन है। आइए क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह करते हैं ताकि हम क्रम से चल सकें, सरल से कठिन की ओर चल सकें। क्या कह रहा है, यदि विविध पर खर्च पंद्रह सौ रुपए हुए हों तो विज्ञापन पर कितने खर्च हुए होंगे। यह सवाल हमसे पूछा है। ये कि कौन से भगत पर भीड़ पड़ गई है जो क्लास देखते नहीं है, फोन कर देते हैं मोबाइल पर।
यदि विविध पर देखो ये जो पांच परसेंट है ना, पांच परसेंट बराबर कितना है, पंद्रह सौ है। अब यहां पर हमको एक आइडिया लग गया है कि यहां पर पूरी संख्या देखो, ध्यान से देखो आप, DI समझना, DI पढ़ना बहुत आसान है, बस DI से डरना बंद कर दो। अगर आपने DI से डरना बंद कर दिया तो इसको आप बहुत अच्छी तरीके से समझ जाओगे। एक बार वीडियो को लाइक करके करके पॉजिटिविटी फैला दो क्लास में। और जो लोग कमेंट्स नहीं कर पा रहे हैं ना, मैं उनसे कहना चाहता हूं पहले चैनल को सब्सक्राइब करो, फिर आप कमेंट्स कर पाओगे। अब देखो यदि विविध का खर्च कितना है, रुक जाओ काका, हाँ, यदि विविध का खर्च कितना है पंद्रह सौ रुपए है। देखो अब आप यहां पर ध्यान दीजिए कि पांच परसेंट बराबर कितना है, पंद्रह सौ है। विविध खर्च कितना है, पांच परसेंट है। तो साथियों पांच प्रतिशत बराबर कितना हो गया, पंद्रह सौ रुपए। पांच प्रतिशत बराबर कितना हो गया, पंद्रह सौ रुपए। तो हमारा एक प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, एक प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, अगर पांच प्रतिशत बराबर पंद्रह है तो एक प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे साथियों, हम पंद्रह सौ में पांच का भाग दे देंगे। क्या करेंगे, पंद्रह सौ में भाग दे देंगे पांच का, बराबर एक प्रतिशत बराबर कितना है, तीन सौ। यहां तक बात समझ गई। अब हमसे क्या पूछा गया है, तो विज्ञापन पर कितना खर्च हुआ है। तो विज्ञापन कितना है साथियों हमारा अट्ठारह परसेंट है। तो क्या करेंगे हम यहां पर साथियों अट्ठारह इंटू तीन सौ कर देंगे, तो कितना आगे साथियों, अठारह तीन चौवन। तो यहां पर सही आंसर आ गया हमारा चौवन सौ। समझा दूंगा, आप लोग चिंता बिल्कुल भी ना करें, एक एक चीज को समझा दिया जाएगा। ये कैसे किया है मैंने सॉल्व, ये चीज मैं आपको समझा दूंगा, आप बिल्कुल चिंता ना करें ये कैसे सॉल्व किया है और ये तीन सौ कहां से आए हैं, पांच सौ कहां से आए हैं, ये सब चीजें हम लोग समझ लेंगे साथियों। ये तीन सौ और पांच सौ कहां से आए हैं, इन चीजों को भी हम लोग समझ लेंगे। हाँ देखो ये तीन सौ कहां से आए, कितने लोगों को लग रहा है कि तीन सौ कहां से आए, तीन सौ में कितने लोगों को दिक्कत आ रही है, कितने लोगों ने सही कर दिया? नेहा सिंह, फिर से समझा देता हूं, संगीता कोई चिंता वाली बात नहीं है। Hello Neha, hi Sangeeta, Vibha, great great great, सब लोगों को सॉर्ट आउट कर लेते हैं, आप बिल्कुल चिंता ना करें आप।
क्वालिटी बढ़ा लो, दिख जाएगा सब कुछ। फिर से समझ लेते हैं, घर की सरकार है, आप चिंता क्या करते हो। इसको बोलते हैं पाई चार्ट। आपको यहां पर क्या है कि मैंने आपसे क्या कहा, हमको इस DI को समझने के लिए तीन प्रश्नावली की आवश्यकता पड़ती है। सबसे पहला प्रतिशत निकालना, दूसरा औसत निकालना, और तीसरा है साथियों अनुपात समानुपात निकालना। क्या है? अनुपात निकालना। बस तीन चीज हमने सीख ली, DI का कोई भी क्वेश्चन को हम सॉल्व कर देंगे। और ये तीनों चीज मैं आपको सिखाऊंगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। फिर से हम 13 वाले नंबर को समझने का क्वेश्चन को प्रयास करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि विविध पर 1500 रुपए खर्च किए गए हों, जबकि विविध का प्रतिशत कितना है 5%, तो हम ये कह सकते हैं कि 5% बराबर 1500 रुपए। एम आई राइट? भाई इस क्वेश्चन ने क्या कहा हमसे? क्वेश्चन क्या कि यदि विविध पर 1500 रुपए खर्च हुए हों, जबकि विविध कितना है 5% है, तो यहां पर 5% बराबर कितना हो गए 1500। तो भाई जब 1% निकाल लेते हैं ना, जब इसका सीधी सी बात है, जब 5% बराबर 1500 है तो 1% निकाल लेते हैं, तो क्या करेंगे 1% बराबर कितना हो गया, हम 1500 में क्या दे देंगे, भाग दे देंगे कितने का, 5 का, तो कितना होगा 1% बराबर कितना हो गया 300 रुपए। एम आई राइट? इतनी बात समझ लग गई। अब हमसे सवाल कह रहा है कि विज्ञापन पर कितना खर्च हुआ है, तो विज्ञापन कितना है हमारा यहां पर 18% है। तो क्या करेंगे यहां पर साथियों, मान लो 1% बराबर 300, तो 18% बराबर क्या होगा, तो ये होगा साथियों 18 इंटू तीन सौ बराबर चौवन सौ। एम आई राइट? बात समझ लग गई। इतना सरल क्वेश्चन आते हैं DI के, बस हम लोग DI से डर जाते हैं और डर के आगे ही जीत है, डरना नहीं है। बहुत आसान तरीके से मैं आपको एक एक चीजें समझा दूंगा, आप ये निश्चिंत रहिए। देख लीजिए, कोई समस्या आई आपको? देख लीजिए, ये क्वेश्चन सबको समझ लग गया। अब मन में कैसा फील हो रहा है मुझे बताओ, कैसा फील हो रहा है मन में? मन में लड्डू फूटे? अब मन में लड्डू फूटने लगे क्या? अब अच्छा लगने लगा? मन में लड्डू फूटे? फूटे मन में लड्डू कि यार गुरुजी ये तो बड़ा मस्त मजा आ गया यार, ये तो बहुत बढ़िया क्लास हुई, ये तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन हो गया।
अब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि विज्ञापन पर खर्च ना करके, विज्ञापन पर खर्च ना करके छपाई में कितने खर्च हुए मुझे ये बता दो। विज्ञापन पर खर्च ना होकर छपाई पर कितने खर्च हुए हैं मुझे आप ये समझा दो। बस इसका आंसर आप कमेंट्स करके दोगे, प्रत्येक व्यक्ति कमेंट्स में आंसर देगा। यदि विविध पर पंद्रह सौ रुपए खर्च किए हैं तो छपाई पर कितना व्यय होगा, कमेंट्स करिए। यार कोई बताओ पांच परसेंट ही क्यों लिया? पांच परसेंट ये हमने नहीं लिया है, पांच परसेंट इसने लिया है क्वेश्चन ने। क्वेश्चन ने कहा है कि विविध बराबर पंद्रह सौ है, तो विविध में विविध पर खर्च पंद्रह। देखिए मान लो कि आपने कोई किताब लिखी, आपने मान लो कोई किताब छपवाई है ना, किताब की कीमत है सौ रुपए मान लो। अब आपने क्या किया, पांच रुपए तो खर्च कर दिया ऐसे ही उड़ाने में, जीत जयंती चुर्रे खाने में, विविध पांच रुपए वैसे ही खर्च कर दिए। पैंतीस रुपए की आपने छपाई करवा दी, किताब छपवा दी, बारह रुपए का आपने गत्ता छंडवा दिया, और साथियों अट्ठारह रुपए का आपने विज्ञापन करवा दिया, किताब की पब्लिसिटी कर दी, और पंद्रह रुपए आपने रॉयल्टी के दे दिए। तो है ना, अब आपने ये आइडिया लगा दिया कि भाई ये पांच परसेंट, ये आप इसको पांच रुपए मानकर चलिए, इस किताब में छपने में कितना आया, सौ रुपए का खर्चा आया, जो मैंने अलग अलग चीजों में डिवाइड कर दिया। लेकिन इस सवाल में क्या दिया है, प्रतिशत दिया है। सवाल में हमसे क्या दिया, प्रतिशत दिया है। यहां पर जो प्रतिशत है विविध, विविध जो व्यय है उसको पंद्रह सौ रुपए बोल दिया इसने, जबकि विविध व्यय यहां कितना है, पांच परसेंट है। तो पांच परसेंट बराबर पंद्रह सौ है, तो यहां अट्ठारह परसेंट बराबर क्या होगा या पैंतीस परसेंट बराबर क्या होगा, आंसर दीजिए। रूमी खान का नाम ले लिया भाई, रिम्पी जी, नेहा, सब लोगों ने दस हजार पांच सौ आंसर दिया है। देख लेते हैं हम लोग इसका आंसर क्या है। आंसर दिया है दस हजार पांच सौ। कितने लोग इस आंसर से सहमत हैं? सर एग्जाम ऑनलाइन होता है तो वहां हमें ऑरली सॉल्व करना होगा। नहीं भाई, आपको रफ वर्क मिलता है, कॉपी भी मिलती है जिसमें आप रफ कर सकते हो। ऐसा आपको पूरा ऐसा ओरल नहीं करना होता है, आपको कॉपी दी जाएगी, उसमें आप रफ कर सकते हो।
अब देखो ये क्वेश्चन सही है या गलत है, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, आइए इसका देख लेते हैं। जैसा कि हमको पता है विविध बराबर कितना है, पंद्रह सौ रुपए है, तो विविध कितना है पांच परसेंट, तो पांच प्रतिशत बराबर पंद्रह सौ रुपए। तो एक प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे, पंद्रह सौ में पांच का भाग दे देंगे, अर्थात तीन सौ। छपाई पर खर्च पूछा है हमने, छपाई पर खर्च पूछा है, तो छपाई पर खर्च हुआ है पैंतीस प्रतिशत, तो तीन सौ इंटू थर्टी फाइव बराबर आप साथियों पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर दूनी एक सौ पांच, पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर और पैंतीस एक सौ पांच, एक सौ पांच बराबर दो जीरो। जी हाँ साथियों, दस हजार पांच सौ इसका सही आंसर है। क्या है साथियों, दस हजार पांच सौ इसका सही आंसर है। जो लोग कमेंट्स नहीं कर पा रहे हैं, मैं उनसे कहना पाऊंगा कमेंट सिर्फ वही स्टूडेंट कर पाएंगे जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप कमेंट्स कर पाएं। और ये मैंने क्यों किया है, कमेंट्स बंद क्यों किए हैं? कमेंट्स बंद इसलिए किए हैं कि बहुत सारे लोग आते हैं पता नहीं कहां से और एक बार में copy paste copy paste copy paste कर कर चले जाते हैं बहुत सारी चीजों को, और वो क्लास को डिस्टर्ब कर देते हैं। इसलिए मैंने ये किया है कि जो विद्यार्थी क्लास को सच में अच्छे से पढ़ रहा है, जो डेली क्लास में आता है, जिसने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, केवल वो ही कमेंट्स कर पाएं, ताकि क्लास हम अच्छी तरीके से पढ़ पाएं और ताकि मैं आपके सवालों का जवाब अच्छी तरीके से दे पाऊं इस मोबाइल के अंदर। तो आप लोग अगर मुझे कमेंट्स कर सकना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ भाई, दोनों पेपरों से ही बनती है, दोनों पेपरों से ही कट ऑफ बनती है। मजा आया। अब है साथियों क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह, छपाई छपाई व्यय का रॉयल्टी से अनुपात है। छपाई पर जो खर्च हुआ है वो रॉयल्टी के खर्च का अनुपात निकालो। मैंने आपसे क्या कहा, हमको अनुपात निकालना आना चाहिए। कोई बात नहीं है, आज हम अनुपात निकालना भी सीख लेंगे। छपाई व्यय का रॉयल्टी से अनुपात क्या है? सबसे पहले छपाई, इधर देखिए छपाई क्या है, छपाई का प्रतिशत कितना है पैंतीस प्रतिशत, और रॉयल्टी कितना है, रॉयल्टी है साथियों पंद्रह परसेंट, रॉयल्टी कितनी है पंद्रह प्रतिशत है।
तो हमारे पास दो संख्या आ गई हैं, पैंतीस अनुपात पंद्रह। अब अनुपात का मतलब क्या होता है कि इसमें एक्स्ट्रा चीजों को काट दो, समान जितनी भी चीजें समान है उसको हटा दो। तो समान चीजों को हटाने के लिए हम इसमें पांच का भाग दे देते हैं। पांच एकम पांच, पांच दून दस, पांच तिया पंद्रह, पांच चौक बीस, पचम पच्चीस, पांच एक तीस, पांच सात पैंतीस। सात बार मैंने इसको काट दिया, पांच सात पैंतीस अनुपात पांच तिया पंद्रह। क्या अब भी कोई कुछ बच रहा है बाकी? तो इसका अनुपात हो गया साथियों सात अनुपात तीन। तो सही आंसर हो गया सात अनुपात तीन। कितना सरल है DI. बस आप DI से डर जाते हो, घबरा जाते हो, जीवन में पहली बार DI सुना है इसलिए आप डर जाते हो। DI बहुत सरल है। मैं खुद कई बार नेट जेआरएफ क्वालिफाई हूं तो मुझे इसका ज्यादा आइडिया है। अब मजा आया साथियों, कैसा लग रहा है मन में? अब फीलिंग बेटर हुई? कल आप कह रहे कि गुरुजी हमसे तो DI आता ही नहीं है, कल आप कह रहे कि भाई हमसे तो DI नहीं आता यार, आप ये कह रहे थे ना हम DI से डर जाते हैं। मैंने कहा था ना आपको भाई DI की आज ये दूसरे नंबर की क्लास है, पांच सात क्लास पढ़ लेंगे ना तो गर्दा उड़ा देंगे, धुआं उड़ा देंगे, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करोगे, ये मेरा वादा है आप लोगों। इसीलिए मैंने सबसे पहले मैथ, रीजनिंग, DI पढ़ाया है ताकि डर आपके दिमाग से निकाल दूं। टीचिंग एप्टीट्यूड फलाना ढिकाना तो हर कोई कहीं भी जगह पढ़ा रहा होगा, लेकिन मैंने मैथ रीजनिंग DI इसलिए शुरू किया है खासकर आर्ट्स के बच्चों के लिए, कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए, ताकि उनके माइंड में से डर निकल जाए। अमित यादव कह रहे हैं कमेंट नहीं पहुंच पा रहे हैं क्या? खूब पहुंच रहे हैं, क्या चाहिए प्रभु? खूब पहुंच रहे हैं, पूछो क्या पूछना चाहते हो। महादेव की लाडली कह रहे हैं कि हेलो सर, आज ये मेरी फर्स्ट लाइव क्लास है, अभी तक आपकी क्लासेज के बारे में पता नहीं था। अरे बाप रे, आप डेली आया करो, डेली लाइव क्लास होती है नौ बजे, ठीक है, पूरा सिलेबस कवर करेंगे। बारहवें नंबर का सवाल, अब साथियों बारहवें नंबर का सवाल हम कर लेते हैं कि बारहवें नंबर का सवाल हम किस तरीके से करेंगे। आइए अब हम बारहवें नंबर का सवाल को एक बार, उप्स, ओ तेरी भली हो जाए।
हाँ, अब आप साथियों बारहवें नंबर के सवाल को एक बार ढंग से पढ़िए ताकि हम चीजों को ढंग से चीजों को साथियों यहां पर करना शुरू कर दें। आइए बारहवें नंबर क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, यदि पुस्तक की पांच हजार प्रति छपी हो, यदि पुस्तक की पांच हजार प्रतियां छापी गई हो, विविध व्यय है हमारा पंद्रह सौ, तो प्रकाशक पच्चीस परसेंट लाभ चाहता है, तो पुस्तक की एक प्रति का अंकित मूल्य कितना होगा। अब आपके मन में डर बैठ गया होगा। आप ओके, आ गई आवाज, कोई चिंता वाली बात नहीं है। ओके, आगे वो क्या है कि मेरा वायरलेस माइक है ना, वो डिस हो गया था। ओके, तो सबसे पहले हम बुक की लागत निकालेंगे। आप बताओ बुक की लागत क्या है, बुक की लागत क्या है आप बताइए मुझे। ओके, बुक की लागत निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो हमको पता है कि यहां पर विविध खर्च कितना है, पंद्रह सौ रुपए। तो पांच परसेंट बराबर कितना हुआ, पांच प्रतिशत बराबर पंद्रह सौ हुआ, ठीक है। तो एक प्रतिशत बराबर कितना हो गया, पंद्रह सौ बटे पांच बराबर तीन सौ। इतनी बात तो सबको समझ लग गई, लेकिन अब सौ प्रतिशत बराबर क्या होगा, पूरी किताब को निकालना है तो साथियों सौ प्रतिशत बराबर क्या होगा, सौ प्रतिशत बराबर क्या होगा, सौ प्रतिशत पूरी बुक की कीमत, इसका मतलब हो गया सौ गुणा तीन सौ। क्या हो गया, सौ गुणा तीन सौ, यानी कि किताब की जो कीमत है साथियों, ये टोटल जो किताब की कीमत है साथियों वो सौ गुणा तीन सौ में बताइए कितने रुपए की हो गई, तीस हजार की हो गई। अगर आप सौ गुणा तीन सौ करेंगे तो किताब की जो लागत है वो कितनी है, तीस हजार। एम आई राइट, यहां तक समझे आप लोग? किताब कितनी लागत है, तीस हजार साथियों, यहां पर किताब की लागत आ गई। अब सबसे बड़ा सवाल कि अब हमको ये किताब पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचनी है। जो टोटल पांच हजार किताब छपी है ना, ये टोटल पांच हजार किताब छपी है, कितने रुपए में छपी है, तीस हजार रुपए में छपी। टोटल जो किताब छपी है पांच हजार, वो छपी है तीस हजार रुपए में। लेकिन अब हमको पच्चीस परसेंट का लाभ चाहिए। क्या चाहिए इसमें साथियों, हमको पच्चीस परसेंट का यहां पर लाभ चाहिए। तो पच्चीस परसेंट के लाभ के लिए क्या करेंगे, आप में से कितने लोगों ने मैथ की क्लास पढ़ी है मेरे यहां पर, आप में से कितने लोगों ने मैथ की क्लास पढ़ी है जो पच्चीस परसेंट लाभ निकाल सके? कितने लोग हैं जिन्होंने मैथ की क्लास पढ़ी है मेरे यहां पर? आवाज आ रही है भाई, आवाज क्यों नहीं आ रही है?
तो तीस हजार का पच्चीस परसेंट निकाल कर इसमें प्लस कर दो और पांच हजार का भाग दे दो। तीस हजार का पच्चीस परसेंट निकाल कर तीस हजार में जोड़ दो और पांच हजार का भाग दे दो, एक किताब की कीमत आ जाएगी। चलो खुद करो, मैंने आपको बताया पहले तीस हजार का पच्चीस परसेंट निकालो, ठीक है, उनको जोड़ दो, फिर उसमें पांच हजार का भाग दे दो ताकि एक किताब की कीमत आ जाए। चलो करो, आसान है। हमको पच्चीस परसेंट लाभ चाहिए, पहले आप ट्राई करो। ओके गाइस, तो देखो हमने किताब कितने की छापी है, किताब छप गई है साथियों हमारी पांच हजार किताब कितने की छपी, तीस हजार रुपए की। तो तीस हजार का, यहां पर देखिए तीस हजार का पच्चीस प्रतिशत क्या होगा? मैंने आपको बड़े प्रेम से सिखाया था, क्या होगा? जो का लग रहा है गुणा, तो तीस हजार को ऐसे कैसे लिख दो, गुणा पच्चीस बटे सौ। इस दो जीरो से इस दो जीरो को काट देंगे, तीन सौ इंटू पच्चीस करेंगे तो पिचहत्तर सौ आ जाएगा। यानी कि साथियों हमको पिचहत्तर सौ रुपए और कमाने हैं, तो पिचहत्तर सौ रुपए को हम यहां पर जोड़ देंगे, तो टोटल अमाउंट आ गया सैंतीस हजार पांच सौ। यानी कि सैंतीस हजार पांच सौ में अगर हम पूरी किताबों को बेचेंगे तब हमको पच्चीस परसेंट का लाभ मिल जाएगा। बट ये पूछ रहा है कि पुस्तक की एक प्रति पर अंकित मूल्य कितना होगा, तो हम क्या करेंगे, सैंतीस हजार पांच सौ में भाग दे देंगे पांच हजार का, तो साथियों सात पॉइंट पांच आंसर आएगा। कितना आएगा? सात पॉइंट पांच आंसर। अब बताओ समझ लगा या नहीं लगा? मन में कैसा फील हो रहा है DI पढ़कर? मन में लड्डू फूट रहे हैं? फूट रहे हैं मन में लड्डू? अच्छा लग रहा है? कैसा लग रहा है बताओ? मैं पानी ले आता हूं। आज हमारी ईवा का सिक्स मंथ का बर्थडे भी है। ईवा आज छह महीने की हो गई है।
हाय इबड़ा, हाय ईबू, हैप्पी बर्थडे बेबू, hi, hello, hi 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 Eva बोल रही है, क्या बोल रही है? Hello, hi, happy birthday Ebu, happy birthday, happy birthday, happy birthday मेरी लाडो, हैप्पी बर्थडे। चले गाइज, ओहो अच्छा, ओहो हो, थैंक यू गाइज। अच्छा आप मैं माइक मेरे साथ चला गया ना, वायरलेस माइक है तो आवाज आ गई होगी बिल्कुल। आज ईवा का बर्थडे है, आज छह महीने की हो गई है ईवा, सिक्स मंथ। और मेरी लाइफ के ये छह महीने बहुत बेहतरीन, अद्भुत, जो मैंने उसके साथ जिया है इस समय को, फैबुलस, कमाल। स्टाइल विथ मीना कह रहे नोटिफिकेशन आ गया है, बिल्कुल उस पर वीडियो बना देंगे, पहले आप इस क्लास को देखिए। Thank you guys, thank you, thank you, thank you. Eva की फोटो दिखाऊं मैं आपको, रुक जाओ दिखाता हूं। आज एसी चल रहा है कि नहीं चल रहा है? मुझे गर्मी लग रही है यार, पता नहीं। अरे यार ओनली फैन पर हो रहा है, अब चलेगा।
चलिए भाई साहब, अब मजा आया इस क्वेश्चन को करके, इस क्वेश्चन करके मजा आया। तो इस प्रकार से क्वेश्चन होते हैं जो हमारे पाई चार्ट वाले क्वेश्चन हैं, वो इस प्रकार से होते हैं। अब आ जाते हैं हम अगले क्वेश्चंस को करने के लिए, और वो है साथियों आरेख वाले क्वेश्चन। क्या है ये क्वेश्चन है साथियों आरेख वाले। Thank you guys, thank you guys, thank you. Okay, अच्छा रौली के पास हैं स्क्रीनशॉट ईवा के, वेरी गुड। अब इसमें क्या है, आरेख है। अब आप आरेख वाले क्वेश्चन देख के डरो मत, ये आरेख वाले क्वेश्चन है। ये क्या है साथियों, आरेख वाले क्वेश्चन है। यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक गहरा कलर जो है वो है साथियों स्नातक को दर्शा रहा है। ये जो कलर है वो किसका है, स्नातक का है। ये जो कलर है साथियों स्नातक को दर्शा रहा है, और ये जो कलर है साथियों हाई स्कूल को दर्शा रहा है, बाकी बाकी का कलर हाई स्कूल को दर्शा रहा है, और अनपढ़ लोगों को ये कलर दर्शा रहा है। आइए इसको हम समझने का प्रयास करते हैं, पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित आरेख 2006 से 2009 के बीच एक नगर की कुल जनसंख्या की तुलना में स्नातक, हाई स्कूल तथा निरक्षर लोगों की जनसंख्या का प्रतिशत है। आरेख का अध्ययन कीजिए। इधर की साइड साल दे रखे हैं 2006, 2007, 2008, 2009, और यहाँ पर साथियों उनका क्या साथियों ये दे रखा है, इनका प्रतिशत यहाँ पर दे रखा है कि कितना प्रतिशत ये जनसंख्या हो गई। आइए ऐसे क्वेश्चन को समझने का प्रयास करें। कौन कौन लोग हैं जो ऐसे क्वेश्चन को जानते हैं? आप में से कौन कौन लोग हैं जो इस प्रकार के क्वेश्चंस को जानते हैं कि गुरुजी हम जानते हैं ऐसे क्वेश्चंस कि हम पर, हम हैं संपन्न गुणी ज्ञानी, हम पर सब आता है। सर क्लियर नहीं दिख रहा है, ये है क्वेश्चन, अब दिखेगा क्लियर, देख लो ये है क्वेश्चन, अब दिखेगा आपको क्लियर।
पहला क्वेश्चन समझते हैं क्या कह रहा है। यदि 2008 में कुल जनसंख्या 80 लाख थी, इन्होंने कह दिया कि मान लो ये 2008 में ये टोटल जो जनसंख्या है, ये 2008 की ये जो टोटल जो जनसंख्या है ये ये मान लो 80 लाख थी, तो 2008 में स्नातक की संख्या कितनी होगी? भाई टोटल जो जनसंख्या है 80 लाख है, तो स्नातक कितनी होगी? सरल क्वेश्चन है। सबसे पहले हमारे पास कुल जनसंख्या आ गई है, कुल जनसंख्या में से हम स्नातक का प्रतिशत निकाल देंगे, और स्नातक का प्रतिशत क्या है साथियों? स्नातक का प्रतिशत है 25%, यानी 80 लाख का 25% क्या होगा, और आपका आंसर सही हो जाएगा। चलिए 80 लाख का 25% यानी 80 का 25% क्या होगा? आप कमेंट्स कीजिए, आंसर दीजिए, सबके सब सही आंसर देने वालों में है प्रियंका, मनीषा यादव, ओके, दीपिका, प्रियंका, सुमन। अब बताओ कितना अच्छा लग रहा है, अब बताओ मन में लड्डू फूट रहे हैं, DI समझ में आने लगा। आज तो हमारी ये पहली क्लास लगा लो आप, आज तो हमारी पहली दूसरी क्लास है, मन में लड्डू फूटने लगे, अच्छा लगने लगा, DI आने लगा समझ। अपने आप से पूछो, अपने आप से एक बार अपने दिल से पूछो कि आ रहा है, खुशी मिल रही है अंदर से, तो फिर कमेंट करो। ये पूछो अपने आप से कि यार मजा आ रहा है कि आ रहा है समझ, अच्छे से आ रहा है समझ, ये करो कि फील आ रहा है कि यार हाँ आ रहा है, मजा आ रहा है, करो एक बार। मैं आपको पहले सॉर्ट करवा देता हूं कैसे। यदि 2008 में कुल जनसंख्या 80 लाख है, ये टोटल, ये टोटल प्रतिशत है, और यहां पर साथ ही स्नातक की हमसे पूछे, स्नातक है हमारे 25%, तो 80 लाख का 25% क्या होगा, यानी 80 का 25%, तो हमारे पास है 80 का 25% क्या होगा। मैंने आपको कहा कि हमको प्रतिशत निकालना आना चाहिए, मैंने आपको प्रतिशत निकालना मैथ, इसीलिए सबसे पहले मैथ पढ़ाया था ताकि मैं आपको प्रतिशत निकालना सिखा सकूं। अब हमने कहा कि पच्चीस, अस्सी का 25% क्या होगा, तो मैंने आपको नियम बताया जो पहले वाली संख्या को सबसे पहले लिख दो, 80 हमने यहां लिख दिया। का का मतलब होता है गुणा, गुणा लगा दो, अगली संख्या को यहां उतार दो। भाग का मतलब होता है प्रतिशत का मतलब भाग, 100 का भाग।
अब क्या करेंगे, इस जीरो से इस जीरो को काट देंगे, बच गया दस। इसको साथियों करेंगे पांच दूनी दस और पचम पच्चीस, आठ पंजो चालीस बटे दो। इसमें आगे भाग देंगे तो बीस आंसर आ जाएगा, यानी बीस लाख। कितना सरल था। और आप लोग सिर्फ DI में ये डंडे देखकर डर जाते हो, जबकि कितना सरल सवाल आ रहा है। मजा आने लगा। अगर सच में मजा आ रहा है DI करते हुए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको सच में मजा आ रहा है। देखो यार, कुछ आप अगर मुझसे पढ़ना चाहते हो, आगे अभी क्लास होने वाली है, अभी तो एक ही क्वेश्चन करवाया, आगे और करवाऊंगा, लेकिन अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते टीचर्स नहीं है तो मेरी क्लास खासकर हिंदी मीडियम के बच्चों को ध्यान में रखकर ही होती है, इस बात का आप ख्याल रखें। 2006 2009 में अंतर, तो 2006 में स्नातक, 2006 में स्नातक कितने हैं? 30। 2009 में स्नातक कितने हैं? 15। इन दोनों का अंतर है तो यार वो 30 माइनस पंद्रह कर दो ना यार, सही आंसर आ जाएगा 15। सही आंसर क्या आ जाएगा? 15 इज द करेक्ट आंसर. सीख गए आप तो बधाई हो, आप DI सीख गए हो, बधाई हो, आप DI सीख चुके हो, बधाई हो आप लोगों को। इसी मोटिवेशन के साथ वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो और कोशिश करो कि रोज लाइव आप क्लास में आ सकें। अगला क्वेश्चन सॉल्व करो 111वें नंबर का। चलिए, या इसका ऐसा करो, इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, कल आप सॉल्व करके लेके आना, क्योंकि आज ईवा का बर्थडे है तो मैं क्लास को स्टॉप कर रहा हूं। वैसे भी 10 बज गए हैं, एक घंटे एक घंटे से ज्यादा हमारी एक घंटे की क्लास हो गई है और आज ईवा का बर्थडे है तो इसलिए मैं आज क्लास को जल्दी स्टॉप कर रहा हूँ। नहीं, ये क्लास हमेशा सवा घंटा डेढ़ घंटे की होती है, वैसे अभी एक घंटे में ही खत्म कर रहा हूँ क्योंकि आज ईवा का बर्थडे है तो 10 बज गए रात के, तो वो सब चीज़ों की तैयारी भी मुझे करनी है।
मैं ये क्लास नहीं लेता, पर कई दिन से क्लास नहीं ली, इसलिए मैंने ये क्लास आप लोगों के लिए ली थी। पहले की क्लास आपको यहीं पर मिल जाएंगी। अभी आपको मैं बतला दूं कि ये क्लास नंबर कितनी है। ये क्लास नंबर 20 है हमारी। इससे पहले मैं 19 क्लास पढ़ा चुका हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Playlist मिल जाएगी जिसमें आपको 19 क्लास पिछली मिल जाएंगी। आप तो प्रत्येक क्लास को लगातार देखते देखते चले जाइए। आज हमारे DI की बेसिक क्लास थी, ध्यान रहे DI की क्लास नंबर दूसरी थी आज, और बैच की क्लास नंबर क्या थी, 20। बैच कितनी, बैच की क्लास नंबर 20। इस क्लास में जुड़ने के लिए, यूं ही प्यार बनाए रखने के लिए और आप सभी का खूब धन्यवाद। तब तक हमेशा की तरह रुको मत, थको मत, डटो मत, हटो मत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।